Hello everyone, welcome to the class number 6 of the chapter, programming using C. तो last कुछ classes में हमने ये पढ़ा कि C एक कैसा programming language है? उसके बाद हमने पढ़ा history के बारे में C programming language का, तो आज हम पढ़ेंगे कि C programming language यूज़ करके अगर हम programming करना चाहते हैं, तो program करने के लिए हमें कोई software चाहिए, जिस software में हम C program कर सके, मतलब C के programming language को यूज करके program कर सके और उस program को execute करके किसी बी तरह के task और फिर operation perform कर सके हमारे computer system में तो task कpowers और फिर operation perform करने के लिए हमें पहले program लिखना पड़ेगा तो C programming language को यूज करके प्रोग्राम लिखने के लिए हम different type of softwares available है different type of softwares में से कोई भी software को use करके हम क्या कर सकते हैं C programming languages को use करके C program लिख सकते हैं तो उन में से एक software के बारे में आज हम देखेंगे कि उस software को हम कैसे download कर सकते हैं और download करके हमारे computer में उसको install करके हम कैसे उसको use कर सकते हैं ओके आज हम उसके बारे में देखते हैं ओके तो चलिए पहले जाते हैं ब्राउजर में तो जैसे कि हम C programming language को C programming language को यूज़ करके C program लिखने के लिए और C program को लिख के उसको execute करके task के फिर operation perform करने के लिए हम यूज़ करते हैं ज्यादा तर turbo C++ को ओके तो turbo C++ को हम डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पे easily तो पहले search कर लेना है turbo C++ उसके बाद जो first link आएगा उसे पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे download का option आप देख सकते हो download के option में आपको click करना है download के option में click करने के बाद फिर downloads में आपको चले जाना है वहाँ पे आपका turbo C download हो चुका होगा तर्बो C download होने के बाद उसके बाद आपको folder में चला जाना है जिस folder में वो store है उसी folder में फिर उसको open करना है open करने के बाद फिर क्या करना है यहाँ पे देख सकते हो turbo C++ 3.2 लिखा है Windows installer package यहाँ पे double click करके आपको इसको open करना है उसके बाद next में click करना है और उसके बाद next next में click करके आपको क्या कर देना है install कर देना है तो जबकि मेरा already install है तो मैं यहाँ पे install नहीं कर रहा हूँ पुरा total install होने के बाद यहाँ पे आपको finish वाला option दिखाई देगा तो यहाँ पे finish में आपको click कर देना है उसके बाद आप यहाँ पे search में जाके search करोगे turbo तो यहाँ पे आप देख सकते हो आजाएगा turbo C++ यहाँ पे इसको double tap करके double click करके open करना है तो यहाँ पे turbo C++ का एक screen available हो जाएगा यहाँ पे लिखा है start turbo C++ यहाँ पे click करना है वहाँ पे click करने से आपका turbo C++ का screen open हो जाएगा जहाँ पे आप क्या कर सकते हो easily C program लिख सकते हो और C program लिख के easily आप क्या कर सकते हो C program को use करके task effect operation perform कर सकते हो तो समझा गया कि हम कैसे एक Turbo C++, एक Text Editor, मतलब C Text Editor Software को डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं, आज हमने उसके बारे में देखा, ओके, तो next class में हम फिर पढ़ेंगे, ऐसे और कुछ topics के बारे में, आज के लिए इतना ही, Thank you!